यह जानकारी जो है ना आप सबके लिए बहुत ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है। ये है स्टे ऑर्डर। देखिए क्या होता है स्टे ऑर्डर, इसको समझेंगे कि ये स्टे ऑर्डर जो है ना ये क्या होता है, किस वजह से जो है ना आप इसको ले सकते हैं और लेने से क्या फायदा होगा। ये अगर ले लेते हैं तो आपको क्या फायदा होगा, तो ये जो है ना कैसे लिया जाता है उसको भी समझेंगे। तो ये आज जो समझने वाले हैं स्टे ऑर्डर को ध्यान से समझिए, सब लोग समझिए और कम से कम नॉलेज पर्पज से जरूर समझिए, जानकारी रहेगा, कभी जरूरत पड़ा तो तुरंत आप जो है वैसा एक्शन ले सकते हैं अगर आपको वैसा जरूरत पड़ गया तो। देखिए कब लिया जाता है स्टे ऑर्डर और लेने से क्या-क्या फायदा होता है उसको आगे समझते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। देखिए स्टे ऑर्डर जो है ना, अगर आपकी जमीन किसी ने कब्जा कर लिया, कोई आदमी है, मान लेते हैं कि आपका जैसे जो कोई भी प्लॉट है या तो जमीन है वो आपका कोई जो है जोत रहा है, ठीक है जोत रहा है, मान लेते हैं आप वो पहले से किसी कारणवश हो सकता है दादा पिताजी के समय से जोत रहा है, पहला बात ये हो गया, पहला बात ये हो गया। दूसरा बात यह है कि आपका जमीन है, ठीक है, और आप उसको दबा के कोई घर बना लिया और कुछ उस पर बना रहा है, ठीक है, दूसरा चीज हो गया। तीसरा चीज जो हो गया कि मतलब आपका जो जमीन है वो अभी खाली आप ही के कब्जे में है और जो कोई दूसरा उसको कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। आप बात को समझिए, मतलब जो भी चीज है, मतलब अब उसको कोई और जो है कब्जा करने की कोशिश कर रहा है या कब्जा किया हुआ है, ये सारा बात जो है उसके लिए लागू होता है। तो अगर आपकी जमीन किसी ने कब्जा कर लिया है, सारा कागजात आपके पास है, तब आप जमीन पर स्टे ऑर्डर ले सकते हैं। मतलब आपका कागजात का मतलब क्या होता है कि जमीन जो है, जो भी जमीन है ना, जमीन है उसका रसीद आप कटा रहे हैं, ये चीज सबसे पहला और इम्पोर्टेंट कागजात होता है। दूसरा होता है जमाबंदी आप ही के नाम पे है, ये भी चीज होगा ही जब जमाबंदी, एक तो होता है कि जिनके नाम से खतियान है उसी के नाम से रसीद कट रहा है, लेकिन आप वो व्यक्ति हैं जो कि आप ही के नाम से जमाबंदी है और आप ही के नाम से रसीद कट रहा है, तो वो ज्यादा और बेनिफिट जो है यहाँ पे आपको मिलता है, ठीक है। तो जमीन का कागज जो है आपके पास है। तीसरा ये भी है कि आप मान लेते हैं दाखिल खारिज नहीं करवाए, केवाला आपके पास है, तो केवाला ऐसा नहीं होता कि रजिस्ट्री हो गया तो जमीन तो आप ही की है ना, लेकिन आपने उसका दाखिल खारिज नहीं कराया तो सरकार के पास जो है आपका उसका मान्यता नहीं है, मतलब सरकार के पास आप ओरिजिनल मालिक नहीं है, ठीक है, लेकिन कानूनी तरीके से जो है आप मालिक हैं, लेकिन आपको वो भी करा लेना चाहिए। लेकिन फिर भी आप अगर आपके पास केवाला ही है आपका, लेकिन जो है दाखिल खारिज आप नहीं कराएं, लेकिन आपका कोई जमीन कब्जा कर रहा है, तो आप तो तब आप जमीन पर स्टे ऑर्डर ले सकते हैं, ताकि उस पर कोई जो है कंस्ट्रक्शन वर्क नहीं करे। मतलब जमीन पे जो है ना वो दखल करने के बाद क्या होता है कि बाउंड्री करा के घर बना दिया, घर चढ़ा दिया, ये सब बात नहीं कर सके, कोई कंस्ट्रक्ट नहीं कर सके, तो इसके लिए जो है वो ऑर्डर जो है आप जमीन पर जो है स्टे ऑर्डर ले सकते हैं ताकि कोई भी उस पर काम नहीं कर सके, कुछ भी नहीं कर सके, उसको कब्जा नहीं कर सके, जो भी होता ठीक है, या खाली है तो उसको जोत नहीं सके। आपको कोर्ट के द्वारा स्टे ऑर्डर दिया जाएगा, है ना, जो कि उस जमीन विवादित के दायरे में उसको रखा जाएगा। जब वो स्टे दिया जाएगा ना, तब वो जमीन जो है ना एक तरह से, अब वो एक तरह से विवाद में हो गया कि वो विवादित जमीन है, उस पर स्टे लगा दिया गया कोर्ट के द्वारा, रुकावट लगा दिया भाई कोई कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। हो सकता है कि मतलब आप कमजोर हैं, कमजोर का मतलब क्या होता है ना, यहाँ पे कमजोर का मतलब होता है कि वो एक बल प्रयोग करके जो है आदमी आपका बल प्रयोग करके जो है कोई कब्जा करना चाह रहा है और आप जो है आप ठीक है, आप वैसा नहीं है, आप एक तरह से एजुकेटेड पर्सन हैं और उस चीजों में नहीं रहते हैं, ठीक है, तो जो उसकी प्रवृत्ति है वो उसका अपना एक प्रवृत्ति है। तो आपको क्या करना चाहिए, तो आपको सबसे बेहतर तरीका होता तरीका होता उस पर स्टे लगवा देने का, ठीक है। और बहुत सारे चीज की जो है हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे ये स्टे का मतलब यही होता है कि अब वो अगर करेगा ना तो तुरंत एक्शन ले लिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको और समझते हैं आगे। उसके जो जमीन का स्टे होगा ना, जब आप कोर्ट से स्टे लेंगे तो स्टे का एक कॉपी जनरेट करके मिलेगा आपको वहां से। ये स्टे का कॉपी सारा बात लिखा हुआ रहेगा कि ये जमीन खाता खेसरा है, रकबा इतना इतना जो है चौहद्दी है, है ना, जो कि मतलब जिसपे जी कोर्ट का जो द्वारा जो एक तरह से दे दिया जाएगा कि इस पे जो कोई भी यहाँ पे करना <clears throat> वो एक तरह से गैरकानूनी होगा, ठीक है। अगर आप उस पर कुछ भी करते हैं तो फिर आपको फिर जो है आप समझ लीजिए आप एक तरह से फिर कानून के दायरे में आ जाएंगे, आप पर क्रिमिनल केस हो सकता है अगर आप स्टे अगर लग गया है और उस प्रॉपर्टी को कुछ करते हैं तो, ठीक है। आप समझ लीजिए स्टे लगने के बाद अगर जमीन पर स्टे लगा हुआ है, रजिस्ट्री भी कोई कर दिया, ठीक, रजिस्ट्री हो जाता है। देखिए रजिस्ट्री इसलिए नहीं रोकता है ना कि रजिस्ट्री में राजस्व को पैसा आता है, रजिस्ट्री में जो होता है ना कि राजस्व को पैसा आता है, तो रजिस्ट्री जो है वो हो जाता है, बात को समझना है, रजिस्ट्री हो जाता है, ठीक है, लेकिन वो अमान्य हो जाएगा इसलिए कि उस पे जमीन पे पहले से कोर्ट का ही स्टे था और आपने किसी ने उसको जो है बेच दिया, तो वो जो है उस तरीके से अगर देखें तो अनवैलिड हो जा सकता है उस स्टे ऑर्डर से, ठीक है। अब हम बताते हैं कि जो स्टे ऑर्डर का जो आपको एक कॉपी का जो है मिलेगा, ऐसे ही कॉपी एक मिलेगा प्रिंट आउट, ठीक है। आपको उस कॉपी को क्या करना है कि जिस पे स्टे लगा रहे हैं ना उसको आप स्पीड पोस्ट से वहां कोर्ट के द्वारा जो है भिजवा देना है, ठीक है, कि मतलब वो एक माने एक तरह से नोटिस के रूप में जो है उसको एक डाक द्वारा पोस्ट द्वारा मिल जाएगा या हैंड टू हैंड जो भी भिजवा सकते हैं, ठीक है। तो कोई जाके जो है वहां पे जो भी कोर्ट के हैं तो अपना वो उससे आपके थ्रू जो भी है वो सेंड आप करवा सकते हैं। करवाने के बाद वहां पे जो है उसको वो देखेगा देखेगा स्टे का कॉपी और वो एक तरह से वो समझ जाएगा कि इस पे अब स्टे लग गया है, इस पे अब कुछ भी करना जो है गैर कानूनी है, ठीक है।
अब देखें सबसे तो कोई भी प्रॉपर्टी, देखिए कोई भी प्रॉपर्टी अगर विवादित हो और लग रहा है ना कि इसमें और दूसरे के मतलब जो है कब्जा करने का सोच रहा है, ठीक है, आपका अंडर में है, ठीक है, आप अंडर रखिए, और कोई उसको करने का अगर सोच रहा है तो उस पर करने का बहुत सारा तरीका होता है, उस बात को समझिए आप, ठीक है। तो वो होता तरीका वहां पे स्टे लगाने का। तो प्रॉपर्टी अगर विवादित हो तो सबसे पहले स्टे ले लेना चाहिए, ठीक है। अगर प्रॉपर्टी विवादित है सबसे पहले यही करना है कि उस पर स्टे ले लेना है, ताकि कोई भी जो है उसको जबरन जो है कब्जा नहीं कर सके, उसको बेच नहीं सके। ये जो है तरीका आपको अपनाना है। देखिए स्टे का जो कॉपी है ना, जो स्टे का कॉपी आपको मिलेगा, आप चाहें तो उसको आप जो है थाना प्रभारी को भी जाके दे सकते हैं और, और थाना प्रभारी के द्वारा भी उस पर जो है एक तरह से रोक लगवा सकते हैं। जो भी है, जो भी है आपका जो भी जिस एरिया में घर है उस एरिया का जो भी थाना पड़ता है तो आप वहाँ पे जो कॉपी जाके देंगे और उसके साथ आवेदन के साथ ये कॉपी लगा देंगे, ताकि जो है दूसरा जो विपक्ष है आपका उसको जाके ये चीज बता सके कि इस पे जो है स्टे लगा हुआ है और आपको इस पे कुछ भी नहीं करना, अगर करेंगे तो आप पर जो है वो कानूनी तरीके से एक्शन लिया जाएगा। तो ये तरीका होता है स्टे का। तो ऐसा करने से कोई भी जो आपका प्रॉपर्टी है उस पर कुछ भी निर्माण कार्य नहीं करा पाएगा और ना ही उसको जो है बेच सकता है। देखिए मतलब अब क्या होता है कि बहुत बार अब बहुत ऐसा केस हुआ है कि आदमी एक जो है मालिक है और वो जो है जमीन बेच दिया, ठीक है, बेच दिया इसको। अब ये आदमी जो है वो दाखिल खारिज नहीं करवाया, दाखिल जो है खारिज नहीं करवाया। अब सरकार के पास असली मालिक कौन, ये बेचने वाला ही। अब जो बेचा वो पिता थे, अब आ गया बेटे का जमाना, बेटे को बेचता है, ठीक है, फिर इसको बेटा जो है ना, बेटा इसको बेचता है और वो आदमी दाखिल खारिज करवा लेता है, दाखिल खारिज जो है वो करवा लेता है। असली मालिक कौन, असली मालिक कौन, असली मालिक जो पहले खरीद खरीदा लेकिन उन्होंने दाखिल खारिज नहीं करवाया, इसलिए रजिस्ट्री हो गया, नहीं तो रजिस्ट्री भी नहीं होता। तो ये सब केस होता है कि जब आप ये करवा लिया तो आप उसको, अब वो कंस्ट्रक्शन कुछ करेगा, घर बनाएगा, जो भी करेगा हो सकता है, या उसको कब्जा करेगा, तो वो सब चीज पे आप स्टे ले सकते हैं। और बहुत सारा तरीका है करने का। अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब।